हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam seven eight three पर। आज मैं आप सभी के लिए सभी एग्जाम के लिए 2024 का मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक और टॉपिक का नाम है CAA। इसे हम नागरिक संशोधन अधिनियम और इंग्लिश में बोलते हैं सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट। इस टॉपिक से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। अब हम सबसे पहले बात करें क्या है CAA। तो CAA का पूरा नाम होता है सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं नागरिक संशोधन अधिनियम। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम लागू होने पर तीन पड़ोसी मुस्लिम देश पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए उन लोगों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी जो दिसंबर 2014 तक किसी न किसी प्रताड़ना का शिकार होकर भारत आए। इसमें गैर मुस्लिम माइनॉरिटी, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई शामिल हैं। पिछले कानून के मुताबिक किसी भी व्यक्ति को भारतीय नागरिकता लेने के लिए कम से कम 11 साल भारत में रहना अनिवार्य था। नए कानून के तहत 2014 के बाद आने वाले व्यक्ति को लगातार 6 वर्षों तक भारत में रहना अनिवार्य होगा, तभी उसे भारत की नागरिकता दी जाएगी। और जो व्यक्ति अभी-अभी भारत आया है तो उसे 5 वर्षों तक भारत में रहना होगा। इससे पहले ये प्रावधान 11 वर्षों का था। तो अब हम आते हैं अपने प्रश्नों की ओर और हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में नागरिकता संशोधन कानून किस तारीख से लागू हुआ है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 11 मार्च 2024। तो अपने देश भारत में नागरिकता संशोधन कानून जो है वो 11 मार्च 2024 से लागू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन अधिनियम संसद में कब पारित किया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 11 दिसंबर 2019। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम संसद में ये 11 दिसंबर 2019 को पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CAA का पूर्ण रूप क्या होता है? तो इसका पूर्ण रूप तो होता है हिंदी में नागरिकता संशोधन कानून और इंग्लिश में बोलते हैं सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन अधिनियम CAA 2019 का उद्देश्य क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के उत्पीड़ित अल्पसंख्यक समूहों को नागरिकता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CAA इनमें से किस पर लागू नहीं होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए भारतीय नागरिकों पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता का संबंध भारतीय संविधान के किस भाग से है? सही आंसर है ऑप्शन ए, भाग सेकंड। तो नागरिकता का संबंध जो है वो भारतीय संविधान के भाग सेकंड से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत भारतीय नागरिकता के लिए भारत में लगातार 11 वर्ष रहने की सीमा को घटाकर कितने वर्ष कर दिया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, 5 वर्ष। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत भारतीय नागरिकता के लिए भारत में लगातार 11 वर्ष रहने की सीमा को घटाकर अब 5 वर्ष कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CAA कानून को संविधान की किस अनुसूची के तहत आने वाले 4 राज्यों में लागू नहीं किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, अनुसूची 6। अनुसूची 6 में शामिल राज्य हैं असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। इसके अलावा आईएलपी यानी इनर लाइन परमिट वाले राज्य हैं जैसे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम और मणिपुर में भी CAA को लागू नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राष्ट्रपति द्वारा CAA कानून को पारित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, रामनाथ कोविंद। तो अपने देश भारत में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा CAA यानी सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट कानून को पारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CAA कानून कितने देशों पर लागू है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, 3। तो CAA कानून जो है वो 3 देशों पर लागू है और 3 पड़ोसी मुस्लिम देश हैं वो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनपीआर का पूर्ण रूप क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो सी होगा, ए और बी दोनों। यानी एनपीआर का इंग्लिश में अर्थ है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर और हिंदी में इसे कहते हैं राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर। एनपीआर यानी राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर। राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर एक रजिस्टर है, इसमें किसी गांव, ग्रामीण क्षेत्र, कस्बे, वार्ड या शहरी क्षेत्र के वार्ड के भीतर सीमांकित क्षेत्र में रहने वाले लोगों का विवरण होता है। एनपीआर में जन्म तिथि, वैवाहिक स्थिति, जन्म स्थान और राष्ट्रीयता जैसी जानकारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, nrc का पूर्ण रूप क्या होता है? सही आंसर है option A, national register of citizens. Hindi में अर्थ होता है इसका राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर। इसके जरिए देश में अवैध रूप से रह रहे प्रवासियों की पहचान की जाती है। इसके लिए लोगों से पहचान के दस्तावेज मांगे जाते हैं और असम में nrc लागू हुई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनपीआर किस नागरिकता अधिनियम के अंतर्गत आता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, नागरिकता अधिनियम 1955। तो एनपीआर जो है वो नागरिकता अधिनियम 1955 अधिनियम के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस तरह की नागरिकता का प्रावधान है? सही आंसर है ऑप्शन ए, एकल नागरिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अधिनियम अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंध करता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, नागरिकता अधिनियम 1955। तो नागरिकता अधिनियम 1955 जो है वो अवैध प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंध करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में nrc सबसे पहले लागू हुआ है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A, Assam. Next question है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 5 से 11। नागरिकता का प्रावधान संविधान के भाग 2 में उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में नागरिक संशोधन बिल को कब पास किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, 9 दिसंबर 2019। तो लोकसभा में नागरिक संशोधन बिल को ये पास किया गया है 9 दिसंबर 2019 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में नागरिक संशोधन बिल को कब पास किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, 11 दिसंबर 2019। तो राज्यसभा में नागरिक संशोधन बिल को ये पास किया गया 11 दिसंबर 2019 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रवासियों को अब 11 साल की बजाय कितने साल रहने पर नागरिकता मिल जाएगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, 5 साल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में नागरिक संशोधन बिल को किसने पेश किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, amit shah. तो लोकसभा में नागरिक संशोधन बिल को ये amit shah ने पेश किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक संशोधन बिल के अंतर्गत लोकसभा में कुल कितने वोट पड़े? सही आंसर है ऑप्शन बी, 391। लोकसभा में पक्ष में कितने वोट पड़े? 311। और लोकसभा में विपक्ष में कितने वोट पड़े? 80। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक संशोधन बिल द्वारा किन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है? तो नागरिक संशोधन बिल द्वारा अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश, इन तीनों देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देने का फैसला किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक संशोधन बिल के अंतर्गत राज्यसभा में कुल कितने वोट पड़े? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए 220। राज्यसभा में पक्ष में 125 और विपक्ष में पचानवे वोट पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक संशोधन बिल कितने अल्पसंख्यक समुदायों को नागरिकता प्रदान करेगा? सही आंसर है ऑप्शन बी छः। और छह अल्पसंख्यक समुदाय हैं हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक संशोधन बिल के अंतर्गत किस तारीख से पहले भारत आए लोगों को नागरिकता प्रदान की जाएगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए इकतीस दिसंबर 2014। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक संशोधन बिल के तहत प्रवासियों को नागरिकता किस प्रक्रिया से मिलेगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी देशीयकरण द्वारा नागरिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता अधिनियम 1955 में कितनी बार संशोधन हो चुका है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए छः। तो नागरिकता अधिनियम 1955 में छः बार संशोधन हो चुका है। और छह बार संशोधन कब कब हुआ? 1986 में, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह और 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नागरिकता किस तरह से मिलती है? तो अपने देश भारत में नागरिकता मिलती है जन्म के द्वारा नागरिकता, वंशानुक्रम रक्त के आधार पर, देशीयकरण द्वारा नागरिकता, पंजीकरण द्वारा नागरिकता मिलती है और क्षेत्र समविष्ट द्वारा नागरिकता मिलती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन एफ उपर्युक्त सभी। तो इन सभी के द्वारा अपने देश भारत में नागरिकता मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 368। तो संविधान के अनुच्छेद 368 में संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है। और संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश से नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी इंग्लैंड। तो इंग्लैंड देश से नागरिकता की अवधारणा को अपनाया गया है। अब वीडियो के लास्ट में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट है। उस टेस्ट में आपको बताना है कि किस राज्य में nrc सबसे पहले लागू हुआ है। इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करना। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।